हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत जब मच्छरों को खून चूसने का आप मौका खुद ही दे रहे हैं तो ये फाइलेरिया, फाइलेरियासिस, एलिफेंटाइटिस, माइक्रोफाइलेरिया आपको क्यों न होगा। बहुत सारे लोग ऐसे भी मिलते हैं कि जो बिना मस्किटो नेट, बिना मच्छरदानी का सीधे रोड पर, ठेला पर, तरह तरह के जगह पर सो जाया करते हैं और मच्छरों को, हजारों लाखों मच्छरों को काटने का पूरा पूरा मौका मिलता है। जब एक मच्छर आपको काटता है तो आप समझ सकते हैं कि कितना खुजली होने लगता है। जब आप नींद के अवस्था में रहते हैं, यानी आप बेहोशी के अवस्था में रहते हैं, तो ना जाने कितने प्रकार के मच्छर मच्छरों का आपको डंक झेलनी पड़ती होगी। यानी ये जो इंजेक्ट्स हैं कितने तरह का आपको हमला कर सकते हैं शरीर पर। जब आप मस्किटो नेट का प्रयोग नहीं करते हैं, रोड पर ऐसे ही सोते हैं अथवा घर पर, तो बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम हो सकता है। मस्किटो नेट से आप केवल मच्छरों से नहीं बचते हैं, बल्कि विषैले सांप सांप से भी बच जाते हैं और आपको बिच्छू के डंक से भी बच सकते हैं। कई लोगों का जान जाते हुए हमने देखा है कि स्नेक बाइट हुआ था और कोबरा, किंग कोबरा के डंक से, करैत के डंक से लोग डेथ कर जाते हैं। अपने जीवन को यानी अपने लाइफ को समझिए, बहुत बड़ा बहुमूल्य ये लाइफ होता है। आप चाहिएगा कि हम ऐसे ही मर जाए तो आपको भी काफ़ी कष्ट होगा। जीवन जीना एक कला है, कमाने के साथ साथ जीवन जीने की भी कला आनी चाहिए। कई हमारे ठेला चलाने वाले ठेकेदार भाई बंधु या अन्य जो घर पर नहीं जा पाते हैं और वो बाहर में रहकर कमाते हैं और कहीं पर भी रोड पर खुले स्थान पर मैं बिना मच्छरदानी का सो जाते हैं। आज तक मैंने जितने भी फैले एलिफेंटाइटिस यानी हाथी पांव के मरीज हमारे पास आए हुए हैं, सबसे हमने पूछा कि आप ये मस्किटो नेट मच्छरदानी का प्रयोग करते हैं कि नहीं करते हैं। सबका उत्तर एक ही था कि सर हम मस्किटो नेट का प्रयोग नहीं करते हैं। किसी ने कहा कि कॉइल जलाते हैं, यानी हम एक प्रकार के अगरबत्ती का इस्तेमाल करते हैं ताकि मच्छर न लगे। कई लोगों को देखते हैं कि वो भी इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। कई लोग कहीं कहीं से फिलारिन ऑयल है, ये बहुत प्रसिद्ध तेल है फिलारिन ऑयल, होम्योपैथी के प्रत्येक स्टोर पर ये मिल जाता है तेल फाइलेरिया के लिए। आराम भले आपको जितना भी दिला दे, आराम हो जाए इसे, लेकिन बाहरी प्रयोग यानी तेल लगाने से आपका फाइलेरिया कभी ठीक नहीं होता है। खून आप मच्छरों को खूब आप पिला रहे हैं, आपका शरीर है खूब पिलाइए, लेकिन जब बीमारी होता है तो आपको शायद पता नहीं होता है कि इतने बार डॉक्टरों के पास जानी पड़ेगी और आपकी महंगी महंगी दवाइयाँ भी खानी पड़ती है। मच्छरदानी के प्रयोग करने से बिल्कुल आपको फाइलेरिया कंट्रोल में होता है, यानी मच्छरदानी का प्रयोग यदि आप कर रहे हैं इसके बाद में भी आपको फाइलेरिया हो सकता है, लेकिन जो हाथी पांव है, एलिफेंटाइटिस जो है, ये नहीं होगा। हमेशा साफ सुथरे जगह पर रहें और मच्छरदानी मस्किटो नेट का प्रयोग जरूर करें। फाइलेरिया का लक्षण है, यदि पैर फूल गया है तो रात में जा कर के आपको कम पैर फूलेगा, रात में फूला हुआ नहीं रहेगा। सुबह में जब चलना शुरू करते हैं तब आपका पैर जो है मोटा धीरे धीरे होने लगता है। किसी किसी को पेशाब दूध की तरह होता है तो इसको भी इस बीमारी पर ध्यान नहीं देते हैं, वो भी एक फाइलेरिया का लक्षण है। हाथ का मोटा, हाथ ये मोटा होने लगता है और हाइड्रोसिल भी मोटा होने लगेगा। अगर लेडीज हैं तो उनका छाती ब्रेस्ट यानी कि ब्रेस्ट में ट्यूमर बनाना शुरू करेगा, आँख लाल रह सकता है। और फाइलेरिया का अटैक होने के समय में आपको ये बहुत ज़्यादा ठंड लगेगा और बुखार होगा, कंपकपी के साथ कम कंपकपी रहेगा आपको, शरीर आपको पूरा कांपेगा बुखार आने के समय में, और लाली लिए हुए कुछ स्किन डिजीज भी आपको हाथ पैर पर दिखाई दे सकते हैं।
कई कई बार ऐसा होता है कि बड़े बड़े हम यूट्यूबर जो होम्योपैथी के प्रैक्टिशनर हैं, वो भी बता देते हैं कि ये फाइलेरिया कभी जीवन में ठीक नहीं होगा। तो हमें हँसी आती है। हमने आपको प्रत्यक्ष प्रमाण दिखाया था कि छियासठ साल पुराने फाइलेरिया के मरीज को जब दवा दिया गया तो बिल्कुल आसानी से वो ठीक हो गए। हमने उनका लाइव किया था। एक कमेंट में आया था कि सर जो मोटा पैर पहले का था वो दिखा दीजिए, तो हमने वो आपको उत्तर हम दे रहे हैं कि जो पैर ठीक हो गया तो जब हम वो इलाज किए थे तो हमें मालूम नहीं था कि इतना पुराना छियासठ साल का ये फाइलेरिया ठीक ही हो जाएगा। जब वो अपने भतीजे को लेकर आए और उसने अपना हिस्ट्री बताया कि सर हम जब पंद्रह साल चौदह साल की उम्र में थे तब उनको फाइलेरिया हुआ था और वो छियासठ साल पुराना हो गया, यानी अस्सी साल के उम्र में भी उनका फाइलेरिया ठीक नहीं हुआ था और ये हमारा ट्रीटमेंट के बाद में उनका जाकर ठीक हुआ, मात्र वो भी तीन महीने में, मात्र तीन महीने में छियासठ साल पुराना फाइलेरिया ठीक हो गया था। तो आप इसी से समझ सकते हैं। और माइक्रोफाइलेरिया मात्र 40 दिन में जो विदेश जा रहे हैं और जिनको विदेश में अच्छे सैलरी पर अपने परिवार का अच्छे ढंग से स्मार्ट तरीके से भरण पोषण करने जाते हैं और अच्छे सैलरी लेकर अपने घर द्वार को बढ़िया ढंग से सिमेट्रिक ढंग से यानी बहुत उच्च दर्जे का जीवन जीने के लिए विदेश में नौकरी करने के लिए जाते हैं, लेकिन जैसे ही उनका मेडिकल टेस्ट होता है और माइक्रोफाइलेरिया पॉजिटिव आता है, उनका घोर निराशा उनके जीवन में छा जाता है। तो ऐसे नौजवानों के लिए जो विदेश में नौकरी करने के लिए जाना चाहते हैं, उनका हमने माइक्रोफाइलेरिया मात्र 40 दिन में हमने निगेटिव कर दिया था और उस तरह से उनका हम वीडियो भी उन पर बना चुके हैं। कई लोगों का माइक्रो माइक्रोफाइलेरिया है वो निगेटिव हो चुका है। इसके लिए भी हम किसी दिन चर्चा करेंगे विशेष तरीके से। तो कितनों ही आपका पुराना फाइलेरिया है, यानी जब आप देख सकते हैं कि छियासठ साल का फाइलेरिया ठीक हो गया है, तो उम्मीद की जानी चाहिए कि उसके नीचे जो भी फाइलेरिया होगा ज़रूर ठीक हो जाएगा। किसी किसी का किसी भाई बंधु का तो मैरिज भी नहीं हो पाता है इस फाइलेरिया की वजह से, लेकिन अब 100 परसेंट उसका उपचार शोध रिसर्च के द्वारा निकल गया। आप जैसा कि जानते हैं कि काफ़ी हम शोध रिसर्च करते रहते हैं फाइलेरिया के मरीज पर। बहुत सारे फाइलेरिया के मरीज जो हैं ऑपरेशन करा डालते हैं। ऑपरेशन कराने से उनको टस से मस भी बीमारी नहीं होता है, बीमारी अंदर से हो आता है, बाहर से ऑपरेशन करने से क्या फ़ायदा। आप मोटा मोटी समझिए कि जो भी बीमारी बाहर से आए, भीतर से आता है, बाहर से ऑपरेशन का कोई मतलब नहीं रहता है। बीमारी पहले से भी खतरनाक हो जाएगा, पुनः वापसी होने का डर रहता है। यदि आपको किसी भी तरह का ऑपरेशन, चाहे फाइलेरिया हो या अन्य कोई भी ऑपरेशन आपका होने जा रहा है, तो आप हमारा व्हाट्सएप नंबर पर आप संतोषजनक राय ले सकते हैं, सुझाव ले सकते हैं, ट्रीटमेंट ले सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine eight zero one seven five seven five three three, यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ सत्तावन पाँच सौ तैंतीस पर आप राय ले सकते हैं। तो कहीं आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, चाहे कितने दिन भी पुराना आपका फाइलेरिया क्यों ना ठीक हो गया है, ठीक नहीं हो रहा है, वो भी ठीक होगा। क्योंकि हमने जो ठीक नहीं हो रहा था, असंभव सा जो असंभव था वो भी होम्योपैथिक दवा ने करके दिखाया। हम आपको बार बार छियासठ साल वाले हम फाइलेरिया का उदाहरण देते हैं ताकि आपको विश्वास जगे कि आपका फाइलेरिया ठीक हो जाएगा। उनके जो भतीजे हैं उनसे भी लोगों ने बात किया, उनके वो भी नंबर दिए हुए हैं, तो ट्रीटमेंट उन्होंने लिया, काफ़ी हद तक ठीक हो गया था और कुछ दवाइयाँ लेकर चले गए विदेश में, तो उनको टाइम नहीं था, सबको थोड़ा आमदनी करनी है, घर पर बैठने से किसी का काम नहीं चलता है। तो हमारे पास दो माह करीब वो इलाज कराए थे, एक माह का दवा लेकर चले गए, उसके बाद में भी हाथी पाँव उनका बहुत ठीक हुआ। आज बहुत आराम से रह रहे हैं। कई लोग उनके पास फ़ोन करता है तो बताते हैं कि डॉक्टर साहब का दवा हमने मात्र तीन महीना लिया था, लेकिन समय नहीं था कि और हम उपचार करा सके। तो हाथी पाँव तीन महीना के ट्रीटमेंट में समझिए कि पचहत्तर से अस्सी परसेंट उस समय ठीक हो गया था। अभी विदेश में है और वो काफ़ी काम धंधे में लगे हुए हैं। वो बोलते हैं इंडिया जाएंगे तो फिर इसका ट्रीटमेंट जो बच गया है उसका हम करा लेंगे।
और बहुत सारे ये तो मरीज़ हमारे छियासठ साल वाले पुराने जो मरीज़ हैं, हंड्रेड परसेंट ठीक हो गए, आज भी ठीक हैं। और उतने बुजुर्ग, उतने आयु में होम्योपैथिक दवा बेहतरीन ढंग से काम करता है। तो जो फाइलेरिया के मरीज़ हैं, वो जिनको विश्वास नहीं होता है, उनको ज़रूर विश्वास होनी चाहिए। यदि आप लिंक मांगेंगे, वो वीडियो आपको शेयर करने के लिए मांगेंगे तो ज़रूर हम आपसे शेयर करेंगे। जितने भी हमारे सब्सक्राइबर हैं, व्यूअर्स हैं, जो हमारा वीडियो को देखते हैं, जिनको हमारे ऊपर पूर्ण रूप से विश्वास है, धैर्यपूर्वक वीडियो देखते हैं, उनको बहुत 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 धन्यवाद। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कोई भी बात हम पूरे प्रमाण के साथ, पूरे जानकारी के साथ हम लाते हैं। कोई ऐसा, कोई ऐसी बात नहीं होगी जो कि जिसका हमारे पास प्रमाण न हो, वो आपको हम दिखाते हो वीडियो में। अब आइए, हाइड्रोकोटाइल एशियाटिका ये फाइलेरिया में काफ़ी कारगर है। चार बूंद, ये आपको 200 पावर में है तो चार बूंद सुबह शाम कुछ दिनों तक लेना है। थर्टी है तो दिन में तीन बार कुछ दिनों तक एक चम्मच पानी अथवा डायरेक्ट जीभ पर ले सकते हैं। दवा थोड़ा खाने में अजब सा लगता है, उसे घबराए नहीं, उस सनसनाहट इसमें रहता है अल्कोहल की वजह से। तो यदि आपका फाइलेरिया, फाइलेरियासिस, एलिफेंटाइटिस, हाइड्रोसील लेडीज हैं तो छाती उनका ये आपको काफ़ी उनको छाती में गिल्टी आ गया है, आँख लाल हो गया है, दूध की तरफ पेशाब किसी को हो रहा है, ये सारे फाइलेरिया का लक्षण है। ऑपरेशन बिल्कुल ना कराए, धैर्य से होम्योपैथिक ट्रीटमेंट आप लीजिए, आपका बीमारी जड़ मूल से ठीक हो जाएगा। और भूल कर भी मच्छरों को खून पीने का मौका न दे, इसलिए फाइलेरिया होता है। फिर भी आपका शरीर है, पिलाए हैं, कोई बात नहीं है। यदि फाइलेरिया आपका उसके बाद हो गया है तो उसका उपचार है कि आपको ये होम्योपैथिक ट्रीटमेंट कुछ दिनों तक लेनी चाहिए। किसी को तीन माह लगता है, किसी को छः माह, किसी को नौ माह, किसी को बारह माह, अपने शरीर शरीर के ऊपर है। और किसी किसी को माइक्रोफाइलेरिया तो मात्र चालीस दिन में ठीक हुआ है। तो हम उम्मीद करते हैं कि जो भी हमारे वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए बहुत सारा शुभकामना है कि उनका उनका जो बीमारी है जितना शीघ्र ठीक हो जाए। लेकिन और लेकिन ये मच्छरों को भूल कर भी खून पीने का मौका न दे, अन्यथा आपका बीमारी धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते माइक्रोफिलेरिया माइक्रोफिलेरिया जो कहते हैं, बढ़ते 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 फाइलेरिया हाथी पाँव तक चला जाता है, जो आपको बार बार ऑपरेशन करानी पड़ती है। उसके बाद भी आपको निराशा लगता है। अब खुशी की बात है कि होम्योपैथिक दवा से हाथी पाँव या फाइलेरिया दोनों ठीक हो जाता है। क्योंकि चाचा का फाइलेरिया था, भतीजे का हाथी पाँव था, दोनों ठीक हुआ, दोनों मज़े में है। आप, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपका भी बीमारी ज़रूर ठीक होगा। जय हिंद, जय भारत।